हलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ पॉन और आप देख रहे हैं पॉन इंफो टेक चैनल दोस्तों इसके पिछले वाले वीडियो में हमने MS Paint के सभी के सभी विकल्पों के बारे हम बताया था और शाथी शाथ हमने बताया था कि MS Paint को 10 तरीके से कैसे ओपन करें और MS Paint को अपने नाम से कैसे ओपन करें और MS Paint के परते एक बिकल्प को हमने बारीकी से समझाया है एक-एक आप्शन का उप्योग करके हमने बताया है और आज के इस वीडियो में हम बताएंगे MS Paint में कौन-कौन से साथ कट होते हैं और उनका कैसे उप्योग किया जाता है दोस्तों अभी हम अपने desktop स्कीन पर आ चुके हैं आप साथ कट को समझने के लिए सबसे पहले आपको MS Paint प्रोग्राम को ओपन करना होगा जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपको 10 तरीके से Paint प्रोग्राम को ओपन करना बताया था तो सबसे बढ़िया तरीका हमें लगता है कंप्यूटर के कीवोड से विंडू प्लस र की को प्रेस करना और जैसे प्रेस करते हैं तो रन का डाइलाग बाक्स फुलकर आ जाता है जो कि अभी आप देख रहे हैं और यहां पर open जो दिख रहा है इसके right hand side में search box दिख रहा है इसमें आपको टाइप करना होता है MS Paint और यदि MS Paint नहीं टाइप करना चाहते हैं तो आप टाइप कर सकते हैं पी ब्रॉस जभी देखें हमने टाइप किया हुआ है पी ब्रॉस और ओके को क्लिक कर देना है लेकिन यह साटकर की वीडियो है तो दोस्तों यहां पर ओके को हम क्लिक नहीं करेंगे अपने computer के keyboard में आप ध्यान देंगे तो इंटर नाम का एक बटन है उसे प्रेस कीजिए म आप दोस्तों यहां परिखन में घ्यान रखना है कि यहां पर कोई एक ड्राइंग बना लेते हैं जैसे हमने यह इक गोला बना दिया और इसमें एक red कॉलर हमने फील कर दिया अब ध्यान देना है दोस्तों आपको कि पिक्चर को सेब करने के लिए आप क्या करते थे सबसे पहले यह समझ लेते हैं फिर साटकर काम उप्योग करते जाएंगे तो आपको क्या करना था कि यहां पर देखें क्विक एक्सेस टूल बार में से बटन दिख रहा ह या फिर अगर जो यहां नहीं रहता है जैसे माल लिजे किसी नहीं से हटा दिया है जैसे अभी देखें नहीं दीख रहा है तो आपको पेंट बटन को क्लिक करना होगा और सेब को क्लिक करना होगा तो ध्यान दीजेए इसमें हमने क्या किया सबसे पहले पेंट बटन को क्ल होते हैं उनको single single बोलें तो कीज है की जिनका उपयोग हम numeric data alphanumeric और control करने के लिए करते हैं लेकिन दो की को एक साथ दबाते हैं या फिर single purpose वाले जैसे function की तो इन तरह के की को हम shortcut की बोलते हैं कि मतलब बिना किसी menu में बिना किसी को क्लिक किए हम कारे को कर लें तो अभी यहीं देखिए save करने के लिए shortcut होता है CTRL plus s मतलब control बोलते हैं जिसे तो control plus s अब plus नहीं दबाना है दोस्तों control और s बटन को दबाना है जैसे ऐसा करते हैं तो देखिए save page का dialogue बाफ खुल कर आ गया अब यहां पर जो भी आपको यहां पर पसंद करना हो तो उसे click कर दीजिए जैसे की desktop और file का नाम आपको जो भी रखना है टाइप कर लेजी जैसे मैं इसका नाम रखना चाहता हूं पावन इन्फो टेक 2 मैं रखना चाहता हूं तो देखिए हमने अपने file का नाम टाइप कर दिया पावन इन्फो टेक और यहां पर आपको एंटर बटन प्रेस कर देना है जैसे एंटर करेंगे यह आपको फाइल से हो जाएगी जैसा कि देखिए टाइटल बार पर दिख र नहीं आया हम जैसा था वैसा ही चाहते हैं तो उसके लिए computer के keyboard से control प्लस Z बटन प्रेस किजिए जो last action को रद कर देता है यानि कि last time में जो आपने काम किया होगा उसे हटा देगा control Z का उतनी बार उप्योग कर सकते हैं जितना बार आपने कारिक किया होगा जैसे अभी एक बार हमने color कोटा है पुना control Z करेंगे तो यह गोला भी हट जाएगा अब आप चाहते हैं कि जो हमने बनाया था उसे फिर से repeat किया जाया जैनि कि last action को दोहराया जाया तो उसके अब यह सब नहीं चाहिए था हमें पुरानी वस्ता में जाना है तो यहाँ पर आप control Z करते जाएंगे देखेंगे तो एक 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 गायव होता जाएगा देख रहा है और आपको फिर से यह हम इच्छा हुई कि नहीं जो जैसा था हम हो ऐसा ही कर दिजिए तो control plus Y करते जाए यह एक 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 एकशन वापस आता जाएगा लेकिन धान जाए जब आप control Z किया होंगे तभी वापस आएगा तो चलिए हम यहाँ पर पुरा control Z कर देता है यानि कि यह सब नहीं चाहिए हम वापस आले जाता है अब अगला हमारा साटकर जो है alt plus space combination है अपने computer के keyword में दे पाते हैं देखिए यहाँ पर एक box खुल कर आता है इसको बोलते है control box या control menu इसमें सबसे पहला वाला because देखिए re-store इसे click कर रहे है तभी काम नहीं कर रहा है और highlight भी नहीं हो रहा है तो re-store का मतलब हमने पिछले वीडियो में दोस्तों बता दिया था कि अगर जो image पूरे screen पर भरा पड़ा हो मतलब पूरे screen पर दिखाई दे रहा है तो उसे छोटा कैसे करेंगे फिलाल देखें तो अगला हमारा move काम कर रहा है अभी हम इसका उपयोग करेंगे move काम कर रहा है लेकिन ध्यान देंगे तो परतेक यहाँ पर word या command के नीचे एक character को underline कर दिया गया देख रहा है जैसे restore में R को move में M को size में S को minimize में N को maximize में X को और close में C को तो यह heart shortcut की कहलाते हैं क्या करते हैं heart shortcut की अब यहाँ पर simple अगर जो आप M button press करते हैं देखें M यानि कि move में देखें तो M के नीचे underline है तो अपने computer के keyword से सिर्फ आप M press कीज़ें जैसे M press करते है तो देखें यहाँ पर center में जहाँ पर red color के box में आपको दिखाए जा रहा है यह 4 move का निचान बन गया है इसको बोलते है move button यह जो तीर का निचान दिख रहा है न तीर का ही निचान है 4 तरफ दिखाई दे रहा है तो इसको move बोलते है move button अब अब अपने computer के keyboard को ध्यान से देखेंगे तो देखेंगे तो देखेंगे चार arrow key बना हुआ है मतलब तीर का निचान बना है चार key पर अब उन चारो key में जिधर जिधर आप अपने key को प्रेस करेंगे उधर इधर यह आपका window जाएगा देख रहा है अभी हम right कर रहा है राइट जा रहा है तो आप जा जा रहा है और अभी हम इसको left कर रहा है तो यह left जा रहा है और अभी हम down तो अब ध्यान दीजिए यहां पर हम चाहते हैं कि यहां पर छोड़ दें तो हम कोई काम करते हैं यह mouse को भी घुमाते हैं तो mouse के साथ भी घूमना शुरू कर देता है देख रहा है अब आप चाहते सेंटर में आ गया है अगर जो सेंटर में आ गया है तो इसको resize button बोलेंगे अब आपको यह decide करना है कि उपर की तरफ बढ़ाना है कि left side बढ़ाना है कि right side की दोनों तरफ एक साथ बढ़ाना है तो चलिए सबसे पहले उपर कर लेते हैं तो देखें जैसे हमने up key दबाया यानिकि जो arrow key है न चारो वाला up, down, left, right उसमें से up arrow key को हमने प्रेस किया तो देखें सबसे उपर वाले यानिकि title बार के border पर चला गया है और दो मुह का तीर का निशान बना है जिसे resize बोलते हैं अब up key को प्रेस करेंगे देखें यह बढ़ा होगा अब हम चाहते हैं कि left hand side की तरफ बढ़ें तो आपको अपने computer के keyboard से left arrow key को प्रेस करना है जैसे ऐसा करते हैं तो देखें एक कारनल में चला जाता है थोड़ा सा टेहा दिखाईने देने लगता है तो अब इस सबस्ता में आप left से भी घटा बढ़ा सकते हैं और ऊपर से भी घटा बढ़ा सकते हैं कैसे तो चलिए हम इसको left की तरफ बढ़ाते हैं तो left arrow key को दबाईए देखें अब बढ़ा हो रहा है तो यहां पे left arrow key को दभाईए, तो देखे left की तरफ जा रहा है, अगर जो down करते हैं तो देखे नीचे की तरफ आ रहा है, छोटा हो रहा है, और यहीं पर अगर जो हम right की तरफ करते, तो देखे छोटा हो जाएगा, तो इस परकार आप एक साथ छोटा और बड़ा भी कर सकते अगर जो task complete हो गया हो तो enter कर देंगे, अब पुना alt plus space की दबाते हैं, अगला हमारा क्वारा minimize, तो minimize के लिए देखिए n है, जिसके नीचे underline किया गया है, तो अपने computer के keyboard से end button press कीजिए, जैसे end button press करेंगे, ये window minimize हो गया, देखें, ये window से पूरा गायब हो गया, अब पुना हम से वापस लाना है start cut की मदब से, तो दोस्तों अपने computer के keyboard में सबसे पहले दूर लिजे, देखिए कि से tab लिखा हुआ है, तो ओपराप करना हो, तो सबसे left side में देखिए, सबसे उपर पहला की ESC नजार आ रहा, उसके नीचे एक और symbol वाला बटन आ रहा, उसके नीचे तो देखिए, तीसरे लान में tab निखा है, तो अब आपको alt हम मैंने पहले बता दिया था, alt वाले पर आपने उठा रखिए, मतलब alt बटन को दबाईए, और tab बटन को प्रेस कीजिए, जैसे ऐसा करते हैं, तो automatic देखिए गा, जितना भी window हमने खोल कर रखा हुआ है, यहां जो आपको चाहिए होगा यही window तो वहीं पर alt को छोड़ दीजिएगा, लेकिन हमारा तो यह प्रोग्राम था नहीं, चुकि हमारा अभी channel का logo दीख रहा है, पौन इंफो टेक, तो यह नहीं है, तो हम यहां पर tab कर लेंगे, यह देखिए, दूसरा आडो सेटी जहां पर हम हम अपनी आडियो को record कर रहा है, पुना टैब करते हैं, देखिए हम जहां पर अपनी video edit करते हैं, Tech Smith का हम तेशी हमें, पुना टैब करते हैं, तो अभी हमारा दूसरा ब्राउजर खुला हुआ, पुना टैब करते हैं, तो यहां पर देखिए, तो हमने एक और ब्राउजर पेंट, तो अब टैब करते हैं, तो पुना अपर किरिया दोहरा आई जाती है, तो देखें, आ गया, यह हमारा पेंट है, थोड़ा सा black color में आ रहा है, लेकिन फिर भी देखें हाँ, red color के box में दिखाया जा रहा है, और कारनल में logo दीख रहा है, पेंट का, अब alt बोटन को अंडरलाइन है, अब अपने computer के keyword से X बटन को प्रेस करना है, जैसे X बटन को प्रेस करते हैं, यह पूरे window पर छा जाएगा, मतलब बढ़ा हो जाएगा, चलिए प्रेस करके देखते हैं, देखें हमने X दबाया, आटूमेटिक या बढ़ा हो गया, पुना alt प्लस इस्पे कर लेते हैं, ताकि आपको यह न बिलीब हो कि माउस से क्लिक कर दिया, अब R बटन को प्रेस कीजिए, देखें रिइस्टोर हो गया, पुना alt प्लस इस्पेस की दबाते हैं, तो देखें दोस्तों हमने रिइस्टोर, move, size, minimize, maximize बता दिए, अगला हा रहा हमारा close, तो close में द अंदर कुछ बदलाव किया है, बदलाव किया है, तो यह को है रहा है, पुना आपको save करना पड़ेगा, save करेंगे, तभी हम window को बंद करेंगे, यदि आप save नहीं करना चाहते हैं, तो don't save को क्लिक कर दिजिए, और गलती से आपने ऐसा कर दिया है, तो cancel कर दिजिए, तो फ plus space बटन दबाते हैं, और control box या control window में देखें, इसमें सभी भी कल्पों के बारे में हमने बता दिया, अगर जो फिर भी आपको कोई problem है, तो इसी वीडियो के नीचे जाए, comment सक्षन है, comment में type कीजिए, आपको क्या problem है, हम उसकी पुना वीडियो बना के आपको दे देंगे आठ के वीडियो में बस इतना ही, आशा करते हैं दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो आप हमारे चैनल को subscribe कर लिजे, हमारे वीडियो को like कीजे, अपने दोस्तों में share कीजे, मिलते हैं आपको नए वीडियो में नइट आपको साथ, तब तक के लिए नवसकार, जय हिन, जय भारत